दोस्तों, sahara India निवेशकों के लिए बहुत ही बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। सहारा के सेबी अकाउंट से पाँच हजार करोड़ रुपए निकालने को सुप्रीम कोर्ट की मंजूरी, पूर्व जज पंद्रह लाख के मेहनताने पर करेंगे निगरानी। सहारा के चौबीस हजार नौ सौ उन्यासी करोड़ रुपए सेबी के खाते में जमा है। पाँच हजार करोड़ रुपए का भुगतान Sahara group of commercial society के निवेशकों को किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक अहम फैसले में सहारा के SEBI security and exchange board of India में मौजूद खाते में पाँच हजार करोड़ रुपए निकालने की मंजूरी दे दी है। काम से किसी तरह की गड़बड़ न हो सके, इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने अपने ही एक जज सुभाष रेड्डी को पंद्रह लाख माहवार के मेहनताने पर मॉनिटरिंग का जिम्मा दिया है। इस सारे प्रोसेस के लिए एमिकस क्यूरी का काम गौरव अग्रवाल को दिया गया है। कोर्ट के आदेश के मुताबिक उनको हर महीने पाँच लाख का मेहनताना दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला केंद्र सरकार की रिपोर्ट पर दिया। सहारा के चौबीस हजार नौ सौ उन्यासी करोड़ रुपए सेबी के खाते में जमा है। पाँच हजार करोड़ रुपए का भुगतान Sahara group of commercial society के निवेशकों को किया जाएगा। ये सारी रकम central register of cooperative society के खाते में जाएगा। सेंट्रल रजिस्टर कानूनी पहलू देखते हुए जिन लोगों की तरफ सहारा के पैसे बकाया है उनको सारा भुगतान करेगा। दस्तावेज देखने के बाद निवेशकों को सारा भुगतान खातों के जरिए होगा। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि Sahara group of commercial society के निवेशक central register of cooperative society के सामने सारा दस्तावेज पेश करेंगे, जिससे यह तय किया जा सके कि उनका क्लेम ठीक है। उसके बाद जरूरी चीज़ों को पूरा करने के बाद पैसे का भुगतान किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि निवेशकों को भुगतान उनके बैंक खातों में किया जाएगा। कोर्ट ने अपने फैसले में यह भी कहा कि निवेशकों को उनकी रकम का भुगतान तत्काल प्रभाव से किया जाएगा। नौ महीने के भीतर निवेशकों को सारा रकम लौटा दिया जाएगा। सहारा के सेबी अकाउंट में जमा है चौबीस हजार नौ सौ उन्यासी करोड़ रुपए। जस्टिस सिटी रवि कुमार और जस्टिस मिस्टर शाह की बेंच ने कहा कि केंद्र की याचिका बिल्कुल सही है और जनता के हित में है, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट इस पर अपनी रजामंदी देता है। सहारा के सेबी अकाउंट में जमा चौबीस हजार नौ सौ उन्यासी करोड़ रुपए बेकार पड़े हैं। इनसे अगर लोगों का पैसा वापस करा दिया जाए तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इस मामले में पिनाक पानी मेहंती ने जनहित याचिका दायर की थी। उनकी दलील थी कि सहारा की कोई चिटफंड कंपनियां में निवेश किया गया लोगों का पैसा डूब गया है, इसे वापस लौटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट को पहल करानी चाहिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।